हाय एवरीवन, तो बहुत दिनों से रिक्वेस्ट आ रहा था कि रूम टूर दे दो, तो आज मैं आपको देने जा रही हूँ सेकेंड ईयर हॉस्टल का रूम टूर। तो पहले हम कॉरिडोर देखते हैं, फिर आपको हमारे रूम में लेके जाती हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं, ये है हमारे हॉस्टल का ग्राउंड फ्लोर। ये जो खुला एरिया आप देख रहे हैं, ये है हमारे रूम के सामने का कॉरिडोर। इधर हम बहुत अच्छे से यूटिलाइज करते हैं। इधर हम हमारे शूज़ रखते हैं और जो सामान रूम में नहीं फिट होता है वो सब इधर रखते हैं। और इधर एक रस्सी भी टांगा हुआ है। इधर हम गीला कपड़ा सुखाते हैं क्योंकि कोई जगह नहीं है कपड़ा सुखाने का। और कभी-कभी जब हॉस्पिटल से आते हैं तो हॉस्पिटल के कपड़ा भी इधर ही सुखाते हैं हम। ये है हमारा रूम, रूम नंबर 111। अब चलते हैं रूम के अंदर। तो ये है हमारा रूम। रूम में एंटर करते ही ये एक है स्विच बोर्ड, जिसमें फैंस और लाइट का सारा स्विच है। मैं अभी आपको रूम की एक ओवरव्यू देती हूँ। इसमें है दो बेड, दो टेबल एंड दो चेयर है। और इधर है एक ट्यूबलाइट, उसके ऊपर एक फैन है और उधर एक नाइट बल्ब है। ये जो हॉस्टल की रूम है, इसके लिए हमें मंथली और ईयरली कुछ भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं देना पड़ता है। हम जब AIIMS में एडमिशन लिए थे तभी हमसे तीन हज़ार छः सौ रुपये लिया गया था, जिसके अंदर चार साल का हॉस्टल फीस इंक्लूडेड है। ऐसा नहीं है कि हमें इसी रूम में चार साल बिताना होगा। चार साल में चार बार हॉस्टल चेंज होता है, रूम चेंज होता है। फर्स्ट ईयर में अलग हॉस्टल था, सेकेंड ईयर में अलग हॉस्टल है, थर्ड ईयर में अलग रूम मिलेगा, ऐसा सिस्टम है। और इधर रूम मिलने का लॉटरी होता है, जो चिट्ठी आपको मिलेगी उसमें जो नंबर होगा वही रूम आपको लेना होगा। और सेकेंड ईयर का रूम डबल शेयरिंग है, मैं और मेरी रूममेट दोनों रहते हैं, दोनों का सामान है इस रूम में। और कुछ कुछ तो AIIMS से दिया गया है और कॉमन भी है। अब मैं बोलती हूँ कि AIIMS से क्या क्या हमें प्रोवाइड किया गया है। दो बेड, दो बेड के नीचे वाली ड्रॉयर, एक कॉमन अलमीरा, दो स्टडी टेबल एंड दो चेयर। और इस रूम में पहले से एक ट्यूबलाइट, एक फैन और एक नाइट लैंप था। बस यही सब चीज़ AIIMS से हमें प्रोवाइड किया गया है। तो अब वीडियो में देखते हैं कि क्या-क्या है हमारे रूम के अंदर। अभी हम देखते हैं रूम के अंदर। अंदर है एक बड़ा सा अलमीरा। गाइस, मेरा ना अभी एग्ज़ाम चल रहा था तो मैं उतना साफ सफाई नहीं कर पाई हूँ, जितना हो सके मैंने किया है, बाकी देखते हैं। ये हमारा कॉमन अलमीरा है। अलमीरा के अंदर पांच सेल्फ है, जिसमें दो सेल्फ मेरी है और दो सेल्फ मेरी रूममेट का और एक सेल्फ हमारा कॉमन है। मेरा ना इतना बुक्स हो गया था, फर्स्ट ईयर का सारा बुक्स, सेकेंड ईयर का सारा बुक्स, तो मैं सबको अलमारी में रखती हूँ इसीलिए।
अलमारी के ऊपर है कुछ बॉक्सेस। इसमें से ये बॉक्स मेरा है जिसमें एक टेबल फैन है जो गर्मी में बहुत काम आता है, और ऊपर एक रैकेट है। अब आते हैं अलमारी के नीचे। अलमारी के नीचे है एक स्टूल छोटा सा जिसमें मैं कभी-कभी बैठती हूँ। अलमारी के पास है एक कॉर्नर जिसको मैं बहुत अच्छे से यूटिलाइज किया है, और ये एक चेयर है जिसको मुझे मिला था ये चेयर रूम से, लेकिन मैं उसको इधर रखी हूँ ताकि मैं इसका ऊपर और नीचे दोनों जगह यूज़ कर सकूँ। ये ऊपर एक बड़ा सा बॉक्स है जिसमें मेरा डेली वेयर का कपड़ा रहता है, और ये एक बैग है, और ये आयरन है, मैं रोज़ आयरन करती हूँ कपड़ा, इसलिए इधर रखा है। और ये कुछ बॉक्सेस है इधर। अब आते हैं इसके नीचे।
नीचे है ये ट्रे, इसमें डेली यूज़ का मेरा सारा सामान रहता है।
और इधर जो ये डब्बा देख रहे हैं बड़ा सा, इसमें रहता है मेरे मूढ़ी। मूढ़ी जिनको नहीं पता है, मूढ़ी है पफ्ड राइस जिसमें चाट बनता है, बहुत अच्छा लगता है खाने को। और ये रेड वाली बकेट में मेरा फ्रूट्स रहता है सारा। अब इधर आते हैं, कॉर्नर के पास है मेरी बड़ा सा स्टडी टेबल, जिसको मैं ऑब्वियसली स्टडी के लिए यूज़ नहीं करती हूँ। इधर मैंने एक थ्री सेल्फ वाला रैक रखी है और इधर कुछ सामान है मेरी डेली यूज़ का। तो अभी इस रैक में देखते हैं, सबसे ऊपर वाली रैक में मेरा पूजा का सामान है और ये है मेरी सरस्वती माँ। इनके पूजा के लिए मैंने ये अगरबत्ती, कैंडल्स वगैरह सारा रखी है इधर। इसके नीचे वाले सेल्फ में मेरा सारा ड्राई फ्रूट्स है और इसमें मैं सारा वेजिटेबल्स रखी हूँ। इसके सामने मेरा कुछ डेली यूज़ का बर्तन रखा हुआ है। अब आते हैं इधर, इसमें मेरा तीन चार ट्रे है जिसमें मैं सारा डेली यूज़ का सामान रखी हूँ। मैं ना पहले एक ही यूज़ करती थी, लेकिन सामान इतना ज़्यादा हो गया कि मुझे तीन चार लाना पड़ा। फिर मेरा इधर सबसे इम्पोर्टेंट है आई कार्ड, जिसके बिना मुझे कहीं भी एंट्री नहीं मिलेगी। इधर है मेरा एक स्टेथोस्कोप और एक प्रैक्टिकल का बैग, इसमें प्रैक्टिकल का सारा सामान रहता है। और ये है एक एक्सटेंशन बोर्ड जिसको मैं बाद में दिखाऊंगी आपको। और इधर कुछ डेली यूज़ का सामान है और ये मेरा रूम की की है। और इधर जो खाली एरिया है इसमें मैं अपना बॉटल रखती हूँ। ये मेरा पानी का बॉटल है। मैं एक ही दिन जाती हूँ तो सारा पानी भर के ले आती हूँ, क्योंकि फ़िल्टर ना पूरा हॉस्टल के दूसरे साइड पे है। तो मैं एक दिन पे चार बॉटल भर के लाती हूँ तो दो दिन तो चल ही जाता है इससे। फिर इस टेबल के ऊपर है एक बड़ा सा मिरर, जो हमारे कॉमन मिरर है। हाय, इसमें हम दोनों यूज़ करते हैं ये वाले मिरर।
फिर इस टेबल के नीचे मेरा एक छोटू सा टेबल है, जो बेड टेबल है, मैं इसमें पढ़ती हूँ, लेकिन अभी पढ़ नहीं रही हूँ तो इसमें बैग रख दी हूँ। और ये स्टडी टेबल के साथ अटैच्ड मुझे ड्रॉअर मिला था, जिसमें मैं पढ़ाई का सामान और डेली यूज़ का सामान रखती हूँ। अभी मूव ऑन करते हैं टेबल से इस तरफ। इस तरफ है मेरी बेड। ये बहुत बड़ा तो नहीं है क्योंकि सिंगल बेड है ऑब्वियसली। अभी तो भुवनेश्वर में कुछ ठंडा है थोड़ा सा, तो मैं ब्लैंकेट रखी हूँ और ये सारा मेरे पिलोज वगैरह है। बेड के नीचे हमें मिला है एक बड़ा सा ड्रॉअर, इसमें हम बड़ा लगेज वगैरह रखते हैं। मैं तो इसमें मेरा सारा ट्रॉली बैग्स रखी हूँ। अभी आते हैं हम बेड के पीछे। इधर है एक स्विच बोर्ड जो कि मुझे कोई काम नहीं आता है। इधर एक चार्जर भी नहीं फिट होता है, तो इसीलिए मैंने एक आइडिया लगा के इधर एक एक्सटेंशन कॉर्ड लगाई हूँ। इसको ना खींच के पूरा बेड से पीछे से मैंने इधर लेके रखी है ताकि इसमें मैं चार्जिंग कर सकूँ। अभी तो मेरा टैबलेट चार्ज हो रहा है। अब देखते हैं बेड के पीछे मेरी वाल। ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है मेरी रूम की। इधर मैंने सब पेंटिंग्स बना के रखी है और ये ना मैं मेडिसिन के भायल से बनाई हूँ और ये सारा फेयरी लाइट्स मैंने टांगी है। और उधर कोने में मेरी एक पावर बैंक है जिसको भी मैंने ही टांगी है, उससे ये सब चार्ज होता है। और ऊपर है एक वॉल क्लॉक जो मैंने लगाई है। और इधर है मेरी नाइट लैम्प जिसकी स्ट्रक्चर तो दिया था AIIMS से, लेकिन बल्ब मैंने खुद से लगाई है। अब देखते हैं इस वॉल के पीछे ये है एक बड़ा सा विंडो जिसमें मैं सिर्फ एक ही साइड खोलती हूँ। इसमें तो हवा तो नहीं आता है, बस बाहर का व्यू दिखता है। हम ग्राउंड फ्लोर में रहते हैं ना, तो बाहर से ना हमारा रूम दिखता है विंडो से, तो इसीलिए मैं नहीं खोलती हूँ विंडो उतना। और इस साइड पे मेरा सारा रूममेट का सामान है, मैं उतना डिटेल्स पे नहीं जा रही हूँ। So that's it my room tour. मेरा रूम बहुत ही छोटा है, सो इग्नोर द मेस। ऐसा नहीं है कि इस हॉस्टल में सारे रूम छोटे हैं, कुछ कुछ बड़े रूम भी है। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि आप अच्छे से पढ़ाई करो और नेक्स्ट बार आप आके ऐसा रूम टूर दे पाओ। So all the best for your study. And hostel tour और रूम टूर एक साथ बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, तो मैं हॉस्टल टूर किसी और दिन दूंगी आप लोगों को। और अगर मेरा ये रूम टूर पसंद आया तो please like my video and share all with your batchmates and subscribe for more. Bye bye, take care.